या नंदो, हॉस्पिटल के सामने खड़े हो क्यों फूफू कर रहा है? बीवी बीमार है, अंदर है क्या हो आप आपी को? वही औरतों वाली बीमारी औरतों वाली बीमारी? खर्चा इतना अपूप इस सिगरेट कितना की है? दस रुपे की? और जेब में किती पड़ी? एक और है मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है क्या बख रहा है? यह देख, मौत लिखी इस पे मौत और यह सानिटी पैट पे जिंदगी हसमात दो सिगरेट के पैसे से भावी को ऐसी खतरनाक बिमारी जो महावरी के वक्गंदा कपड़ा इस्तमाल करने से हो सकती है उससे बचा सकता है और सिगरेट ना पीने से अपने आपको भी खतरनाक बिमारी से बचा सकता है यानि कि मौत के पैसे से दो जंदगी खरीच सकता है तू एक अपनी और एक अपनी भीवी थी सोच अभास हीरोगिरी ये पीने में नहीं है ये देने में तंबाकू से दूर रहे सिगरेट स्मोकिंग इस इंजूरियस टू हैल्थ धूमरपान स्वास्त के लिए हनिका रखाए धूमरपान से करक रोख होता है स्वास्त कर रहे बाता है खोने हैं खाल को टु governance मैंन सबक्षे मैं है पूहर도 कि उसे कमीoires ताने हैं थार रल मोर्म कारा थार हो ठादो को यह खंड है कर दो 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 कर कर दो कर दो खीसरी टतो कर दो कर दो कर दो करद दो कर दो कानपूर उत्तर प्रदेश की धड़कन है ये कानपूर शहर यहीं से होता है राजनीती और अपराद का आगाज यहां जिधर देखो उधर लोगों का हुझूम नजर आता है खाने पीने के शौकीनों के लिए पिरियानी और खवाब पराठे की खुश्बू से तर बतर ये शहर चौराहों और गलियों में गुटके की चमचमाती जालरों से सजी हुई दुकाने यहां पर छोटी छोटी चाए की दुकानों पर चाए की चुस्कियों के साथ अखबार में जाते हुए कानपुर से लेकर अमेरिका तक की बाते करते हैं लोग गलियों और सुलकों पर क्रिकट का खेल तो एक आम बात है मगर इसी शहर में होता है एक बेहत खौफनाक भयानक खोनी खेल कानपुर में एक और अंदेखी अंजानी दुनिया है वो है अपराद की डरावनी दुनिया इस क्राइम की दुनिया में जो एक बार आया वो यहीं कहोकर रह गया और अगर लौटा तो मौत की आगोश में शौकीन मिजाच इस शहर में तेरा चौदा साल के लड़कों के लिए फैशन बन गया है जराएम अपने अंजाम से बेखबर ये नौजवान कूट पड़ते हैं अपराद की दुनिया में एक अंदेखे इशारे पर चंद पैसों के खातिर, हत्या, डकैती, लूट, चेन स्नैचिंग, चरस बिक्री और सटा बाजारी के दल्दल में बस्ते जा रहे हैं ये नौजवान एक ऐसी ही जुर्म की दुनिया की भैनक दास्तान अब आपके सामने है अलो, साले, तुझे मैं क्या आलूपय आज बेचने वड़ा दिखता हूं, हाँ जा बगपास कर रहे हो तुम, अब मेरी बास सुल, रात को एक बजे लाल इमली चोरहाई के पास बंद पड़ी फैक्टरी में पूरे पचास लाक रुपए लेके आजना, समझा मैं कहां से लाँगा इतने रुपए, हलो, हलो पिवारी जै, यह सर, यह फाइल, जैन सर, यह फाइल लीजिए, इसमें कुछ पेपर है, वो टाइप कराईए, आप चलिए मैं आता हूँ, ठीक है, ओके हलो, जैन सर, जी सर, जी मुझे पता है, उनके पास फोन आ रहे है, ठीक है, आप भेजिए उनको मेरे पास, मैं देखता हूँ, क्या गर सकता हूँ, बिल्कुल, बिल्कुल सर, बिल्कुल, ठीक है सर, ठीक हलो, हाँ छोटू, कैसे हो, काम हो गया, क्या, अब तू कौन बोल रहा है बे, ये है बड़े भाया का खास आदमी सिखंदर, फोन पर धमकी देना और वसूली करना इसका पेशा है, जुर्म की दुनिया में इसका भी सिख्का चलता है, अबे शर्मा, तुछे प्यार से समझ अब तुछे प्यारा हूं, समझ में नहीं आ रहा है क्या, और ये है फरीद फाइटर, लोकल लिता और बड़े भाया के होक्म का कुला, तो तेरी गर्धन चोरहाय पे मिलेगी तेरे घरवालों को, समझा, अरे आफ्ताग, तुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या, बड़े ब याका ताहिना हा। सर, यहां के अरत बहुत गंबीर है, पता नहीं क्या होगा इस शहर का? हम लोग कितने करजे में डूबे पड़े हैं, यह हम कैसे बता सकते आपको? चलिए आपके पास कोई मुबाइल नंबर नाव बगेर है? मुबाइल नंबर अपना दे ताहूं आपको? हाँ, दे दीजे इनको मुबाइल नंबर, मुझे इनको दे दीजे इनको दे दीजे पुलीस इस पक्तर जहां से निकल गया है पुलीस इस पक्तर जहां से निकल गया है प्रवार देगो बश्टरह चाहिए ऑच्छ जान से मार देना इधर मार इधर मार इधर ऑप अब भईया से कदधारी ये है अपराध की दुनिया का बेदाई बाश्या बड़े दुनिया इस चहर में बड़े भाईया के नाम का खौफ है या यूँ कहें कि खौफ का दूसरा नाम है बड़े भाईया हलो हलो शैंशाइन ग्रूप के चेर्मेन सुरेज बनवानी के बेटे को तुझे उठाना होगा ठेक है भाईया आज जिन दाड़े सबसे सुरक्षित कही जाने वादी नवीन मार्केट वहां से एक बच्चे का फरण हो गया है आज दिल देला देनी वाली घटना से पूरी नवीन मार्केट में संसनी का माहौल बन गया है खटना लगभग 12 बजे दोपहर की है गुंडे एक बैन में भर करके आये थे और बच्चे का मूँ दबा करके उसे उठा करके ले गए और इस तरह इमरान सरिया ने दिन भदिन कानपूर शहर में अपने आसंग का परचम लहराना शुरू कर दिया बड़े भईया का अपहरन के बाद ध्रोती मांगने का कारोबार तिन दूनी राज चोगनी तरक्ती परता है तिन दहाडे बड़े बड़े उत्योग पतियों के बच्चों का अपहरन होने लगा और बड़े भईया का खौफ पूरे प्रदेश में छाने लगा जैन सर इस शहर में सरयाम क्या हो रहा है रोजाना गुंडा गरदी हो रही है कतल हो रहे हैं हत्याएं हो रही हैं तमाम अख़बार जरायम और अपरात की खबरों से भरे हुए हैं हम अपने फरायज को सही अंजाम नहीं दे पा रहे हैं पुलिस बुजदिलों की तरह खड़ी तमाशा देख रही है सर अब तक इन गुंडों के डर से किसी ने भी उसके खिलाफ तहरीर नहीं लिखवाई है यहां बड़े भाईया का नाम आ रहा है जो अगवा, फिरोती और हत्याओं में शामिल है सर, बड़े भाईया को गिरफ्तार कर भी ले, फिर भी हमें उसे छोड़ना ही पड़ेगा क्योंकि अब तक उसके खिलाफ हमारे पास कोई सबूत है ही नहीं मुझे कुछ करना होगा, अब ये फाइल क्राइम ब्रांच को सुपूर्ट करनी होगी जिससे शेहर का आतंग खत्म हो, और एक जाबाज और बहादर नौजवान आकर ये सब कुछ ठीक करे जैहन सर, क्या हो रहा है इस शेहर में ये है ठाकर, कहने को तो सरकारी ठेकेदार है, मगर अपनी दबंगई से ये सारे टेंडर अपने नाम पर उठाता है इस शेहर में इसका एक ही प्रतितु इंदी है, और वो है बड़े भाईया तो टेंडर क्यों नहीं भरते है, वो तो सब के लिए खुला हुआ है तुम अच्छी तरह से जानते हो, तुमारे होते हुए, वो कॉंट्रैक्ट मुझे कभी नहीं मिल सकता तुम चुप चाप मिरे रास्ते से हाट जाओ तुम कहोग और मैं पीछे हाट जाओंगा टेंडर भरो और किस मत पॉलो टेंडर भरने का टाइम नहीं है मेरे पास, वो कॉंट्रैक्ट मुझे ही चाहिए ये बड़े भाईया का ओडर है कौन बड़े भाईया यहां के सफ्टे बड़े भाईया है तो हम है तुमारा एक बड़ा भाई भी है एक कॉंट्रैक्ट के लिए तुम उसकी जानते नहीं गाना जाओगे बड़े चुड़ दो हमदे, वहां को च्छोड़ दो हमबया क्यू लेकर आए हुगे पूरे हरामी पूरे बीच दिन तक नहीं नचाता रहा हमें तु पूरे जोड़ दो हमने क्या किया है क्या शकल से क्यों लगते हैं साले हमें डबल पैसा देगा तू हम बिजवा देंगे आपका पैसे हमको एक दीन की मौलत देदो हम बिजवा देगा इबरान तूह कह रहा है साला ये बहुत कर रहा है उला साले के भाई को अधूपी ना पिक्षा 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 तो गौट उड़ी दूर लोगी पिक्षा कहां जाना है आपको जी पाथपले कॉलेज में बिलकुल करकाईली ओखटी आच्छाराँ दूख़ी करकाईल करकाईलीक जड़ाल दो के जारी इन ने भॉल कर लिक्षा रुकु dif को है लंद्व रुकु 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 है लाह कि आदेखे, इन्या लाओ, आपलो आप लग को समझाये न icon को देखे कैसे गंदे गंदे गहारे है क्या अब आपि पी इशंचाये न देखे ना को देखे सिलरी गंदे गादVIS भाणी गारे हुआ लगेदा हम वना क्या करो बहुत है को लेखो कम इनसे कम आपको से करी और सब्सक्राइब प्रम च्छाइगे तुम लगों को तो कि बच्छे का एक्सिडेंट वाया और दुम रहे खड़े के वेडियो बना रहे हो इश्वर ना करे ये घतना आप लोग के साथ में कभी हो और आप लोग को इसको हॉस्पिटर लेके जाना चाहिए आप लोग तमाशा देख रहे हैं आपे के ये लुप लुप बना रहे हैं घुप लुप लुप बना रहे है क्या काम है बाई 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 करें डादा परdeंगा चिछका ओ! प्रकुष्ट मेरे दादा, गोह मत बारो! छोड दादा को मत बारो! कल तक के लिए तर्फ। बस! समझे? कोई नहीं है मेरा, कोई नहीं है! अबहुंने बचेने हूजे वाला कोई नहीं है! बेटा इस दुनिया में हर बापी को सजा देने उपर वाला जरूर किसी को भेज़ता है एक दिन कोई जाबास फरिष्टा जरूर आएगा जरूर आएगा जरूर आएगा जरूर आएगा जरूर आएगा जरूर आएगा कानपूर की अविवस्था को सू विवस्था में बदला जा सके कानपूर आएगा जरूर आएगा जरूर आएगा अखों में डरना फिकर फिलमी है थोड़ा जिगर दौलत के लाल अच नहीं क्योंके दिल में खुदा का है डर आखों में डरना फिकर फिलमी है थोड़ा जिगर दौलत की लाल अच नहीं दिल में खुदा का है डर सित्पे जो हम अड़ जाएं मुश्किल है पीछे हट जाएं वाकिप है हमसे ये सारा जहां हम है कान के शोले खूरत से लगते हैं बोले उसके प्यार की भाषा बोले तो कोई प्यार से दिल को झूले हम एकान इसके शोले खूरत से लगते हैं बोले उसके कान के लीचे बजाएं तो कोई अकड़ के हमसे बोले हार ना हमने अब तक सिखा नहीं हमसे जुटकराया वो जीता नहीं चलती हावाओं का रुख हम ओड़ देते हैं खाबों में हम ना जीते तकदीरे लिखते हैं चिंगारियों के डर से बुझते नहीं हैं हम लोहे को पिखला दे जो पत्थर के शोले हैं उसके जो हम हड़ जाएं मुश्किल है पीजे हट जाएं वाके है हमसे ये सारा चाहा हम है कान पुर्प के शोले सुरते लगते हैं बोले उसके प्यार की आशा बोले तो कोई प्यार से दिल को छूले हम है कान पुर्प के शोले सुरते लगते हैं बोले इसके कान के लीचे बजाएं, जो कोई या करके हमसे बोले गुंडों की गुंदागीरी हमसे ही घबराएं दुशुमन जो हो मेरा वो कतरा के निकल जाएं जिनकलियों से गुजरे हम हो जाएं सनाता दुशुमन के पापाखी तो सासे भी रुख जाएं जिससे जो हम अड़ जाएं, मुश्किल है पीजे हद जाएं वाकिन है हमसे ये सारा चाहां हम है कार्फुर के शोले, पुरते लगते हैं बोले इसे प्यार की आशा बोले, कोई प्यास बिल सो छूले हम है कार्फुर के शोले, पुरते लगते हैं बोले इसके कार्फुर से बचाएं, कोई यथर के हमसे बोले हाँ सही बात है है यह सही बात है है यह आपने है जैहंदर जैहंदर जैहंद हम ओफिसर्स जैहर में क्या गडबर चल रही है यह बड़े भहिया को हुँझे क्या बताओ सार यहां जो विपरात हो रहे है वो बड़े भहिया और उसका दाइनाध इमरां-सर्या के इशारे पर हो रहा halten बड़े भाईया और इम्रान सरिया पे कई केसेज भी दर्च है कभी किसी को पकड़ा नहीं तुम लोगोंने कई बार पकड़ा सर पर जब भी पकड़ते हैं उपर से फोन आ जाता है अफसोस छोड़ा पड़ता है सर इन साथाट सालों से दस से बारा वील्डिंग्स अवैद कबसे कर चुके हैं और यहां तक माल रोड पे इनके दो होटल भी खुल गए हैं इम्रान सरिया कोई है सर बड़े भाईया के जितने भी अवैद दंदे हैं वो सब इम्रान सरिया ही देखता है सर इम्रान सरिया बड़े भईया का दाहिना हाथ है और बड़े भईया का सारा काम इम्रान सरिया ही देखता है जो महीना देता है वो बच जाता है जो महीना नहीं देता है वो तो सल जान से मार देता है सर अभरन फिरोती नशीले पदार्द यह सब इसका कारोगार है इससे ये जादा पैसा कमा रहा है सला कब तक इन गुंडों का आतंग रहेगा एक ना एक दिन उनको नाली के किनारे पड़ा देखोगे कल से हम लोग इमरान सरिया का नमबर लगाते है या सर ठीक है? ओके? जाए अंदर हलो कंट्रोल लूँ शायर के हर नाके पर बड़ी छोटी गाड़ी कोई भी हो चेक करो के दर अब है? आप लटीप को बेकर निम पे देखा था अब है मूग किया देख रहा है मेरा जा बुला के ला अपने अपसर सिद्धिकी को फोन करके पूश्च कितने बज़े आएगा? नेता जी को आपने बुलाया था नेता जी आ गए है कहा है किदर है? अंदर है नेता चलो फाल तू नेता नहीं हूँ मैं मीटिंग है मेरी बड़े बड़े नेताओं के साथ समझे? यहां के पबली को पर्मीशन लेनी पड़ती है मुझसे मिलने के लिए आज समझ में? अरे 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 तो ये है तू जब मुझे बुलाने आया था ना तब ही मैं समझ गया था कोई नया ओफिसर आया यहां पर लगता है आपको मेरे बारे में किसी ने बताया नहीं मेरा नाम करीम फाइटर है यहां इस शहर का सबसे बड़ा जुगाडवागा नेताओं बड़े बड़े नेताओं को हमसे पर्मीशन लेनी पड़ती है कोई मुझे टक्कर नहीं लेता सब जानते हैं किस खेत की मुलिऊं में अगर बड़े बईया को पता संदिया तो क्या कर रहा तू जानता नहीं मैं यहां का नेता उत्तेरी वर्दी उत्रवाद दूँगा छोड़ मुझे छोड़ क्या कर रहा है छोड़ मुझे नेता ची को तीन दिन तक रिमान में रखो और ग्रफतारी मत दिखाना चलाट तू नजम नजम सा मेरे होटों पे ठहर जा मैं खाब खाब सा तेरी आखों में जागों ले तू नजम नजम सा मेरे हेलो बॉस मैंने प्रिया और शान को अभी लॉली गार्डन में देखा है क्या ठीक है मैं देखता हूँ हाई रही याँ जोड़ दो और बताओ नहीं रवर नहीं इसके बारे में क्या चलता है अजकल उसका हाई रही लग रही है सुरे स्वानवाने की बच्चे की रिपोर्ट क्यों नहीं लिखी गई सर पता चला कि आप बहुत जादा बेजी हैं किसलिए कॉल नहीं कर पाया था आपको तुम्हारे एक जैसे लोगों के चकर में हमारे डिपार्टमेंट बजनाम हो जाता है कि आप जोविज गंटे के अंदर बच्चे अगर तुम्हें नहीं मिला तुम अपना इस्टीपा केबल पर रख देना कि अबने चुलाए कि अबने चुलाए कुछ पता नहीं है नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं अभी कुछ पता नहीं चला साथ कि यह लिजिए हलो पता करो कब आता है और कब चला जाता है चार उतर भर नाके पर चेकिंग लगा दो और हाँ कोई चूख नहीं हो सब को चेक करो ओके क्या यार मजमा लगा के रखा है तुमने ये माल पड़ा है वो माल पड़ा है समय पर माल जाना था तुम बताओ कैसे बने गई है क्या है बड़े भाईया वो क्या जवाब देंगे हम क्या रे मरन आज किल तु बड़ा सुर्खियों में सलान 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 साब कानपूर में पोस्टिंग आपको मबाराख हो सद्धिकी साब मगर आपके आदमी मेरे लड़के के पीछे पड़े हुए हैं कुछ उनसे हासल नहीं होगा सद्धिकी साब मैं तेरे अलाके बहुत गरवर चल लेए सुना मैंने हम लीगल काम करते हैं हम लीगल है तेरे अलाके में seven गरवर चल लिंसान लीगल ल define ज़озмड़ा वरना तेरे अलाके से ले जाओगा सलाम सिर्चीज भाफ सलाम मुझार आना नपोई अले यार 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 क्या रिर्फान कुली बजार वाला मेट के अपारी सला पैसा नहीं दिया अभी तक फोग दाल साले तक भाई भाई बाई किदमाई निगर में जो पंसी लाला है साला पीच पेटी दिने से बार बार टाल रहा है ठोग दूं क्या साले को उसको भी ठोगगा साले को ठीक है झाल प्रिया, जी पापा, जी पापा बोले, शान से प्यार करती हो तुम, हाँ पापा, पापा, हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, और हम ये बाद आपको बता नहीं है वाली थे, बेटा, हमारे खांदान में, आज तक किसी ने, कीचर में फैर तक नहीं रखा है, और तुम, घटर के पानी से नहाने की बात कर रही हो, सिवाए बद्बू के कुछ नहीं मिलेगा, निकाल कर फेक दो उस गंदे शान का नाम अपने दिमाग से, नहीं निकाल सकती है, वो मुसे सच्छा प्यार करता है, रिया, भुझ से जमान लवाती है, हाँ, हाँ, मार दो मुझे, मार दो, सिवाए न अफरत, और गुस्थे के, आज तक आपने दिया ही क्या है मुझे, चान मेरी जिल्दगी ही है, मेरी खुशी है, वो खुशी भी नहीं दे सकते हैं आप मुझे, का कर दो कि यह कुछा दॉब यहार है ताज्या है अजरेक्स केड़ वे भाद भूले अज़े है अजय की आधके रहा है नियरा अजिए है क्या मुझे ये पैचानता नहीं है क्या ये मैं तुझे अच्छी तरह से पैचानता हूँ बेहतर होगा तू भी मुझे अच्छी तरह से पैचान ले मेरे खौफ का जरा सा भी डर नहीं है से तू कितना भी ताकदवर बन जाए कानून के सामने कुछ भी नहीं मुझे गुनागारों से नफुरत है गुना करने में तूने सारी हदे पार कर दी है यह मुझे बिलकुल पसंद नहीं है मैं जहां रहता हूँ गुनागारों का सफाया करता हूँ मुझे किसी का डर नहीं है मैं सिर्फ अपने खुदा से डरता हूँ तेरे जैसे लुच्चों से नहीं इसलिए बेतर होगा तू सुधर जा मैं तुझे एक मौका देता हूँ अगर तू नहीं सुधरा तो इसी जगा तेरी लाश मिलेगी कल से तेरे काली घंडे बंद हो जाने चाहिए समझा वर्णा शुरेश मनवानी के बच्चे का क्या हुआ उसका कोई सुराग मिला सर हम एक दो दिन में बच्चे का पता लगा लेंगे मुख्बिर हमारे लगे हुए है जैसे ठीक information मिलती है वैसे ठीक कर देंगे शुरेश मनवानी के बच्चे को लेकर परिशानी बड़ी हुई है अगर हमें ये बच्चा नहीं मिला तो अपनी क्राइम बच्च की वाट लग जाएगे चलो चलते हैं यहाँ पर बहुत टेंशन है यार मैं भी सूचता हूँ यार निकल जाओ यहां से चलो चलो निकलते हैं आओ बेटो और ये हैं विश्णू इस कहर का सबसे बड़ा प्रेशन है कभी अफ़ार बेशने वाला विश्णू आज सभी अफ़ारों की सुर्फी बना हो है कहते हैं राज मलिक को विश्णू एक कच्चरे के डप्पे में मिला था और उस कच्चरे से खपर शुरू करके आज विश्णू करोडों अर्वों का मालिक बना बढ़ा है अथा संपत्ती के मालिक विश्णू की एक फितरत है कि इसे जो जी पसंद आजा है तो वो इसकी बना है कीमत चाहें कुछ हो भी हो बड़े भाईया जैसे डॉन विश्णू की सरपरस्ती में क्राइम की दुनिया के विश्णू के विश्णू के विश्णू कैसा है पस लास और आप कैसे हैं मिलिक साब बहुत अच्छा वो तुमारे सिंगापूर वाले ट्रिप का क्या हुआ विश्णू डेल तो बहुत अच्छी रही और बटाईया और वो वेद प्रकाश से 50 करोड की जगह ली थी उसका क्या हुआ मलिक साब पीटर के लिए पैसा ही सब कुछ था और पुलिस गैंग में पीटर मारा गया क्योंके पीटर कदार हो गया था कदार कदार हो गया था पीटर काफी टाइम हो गया आप से मिले हुए है छोड़िये सब क्योंना आज एक चोटी सी पार्टी हो जाए हाँ लोग हम लोग प्लराइब करेंगे साथ में और करेंगे है ले रांब पागल लोगा किसे इन पहन गहाग गटा जए आड़ पकल रहा है बड़े वे यावे मेटिंग में जाहिन सर जाहिन सर ये सलीम कटो रही है ये बड़े भाई को बड़े बड़े चांद से मरवा देना चाहता है ये बड़े भाई के धंदे और काले कारणामों के बारे में बहुत कुछ जानता है बसाओ साब जितकानपुल शहर में ट्रॉक नकली दवाईयां इसमैक, चरस, अफीम, अवयद, असला, हथ्या, फिरोहती और अपरण के कारवार बड़े भाईया करते है शहर में इसके कही होटल चलते हैं में सट्टे का कारवार जोर शोर से करता है उसके खिलाब कोई भी जाता है तो बड़े भाईया उसे मरवा देता है यार विश्णू उस लड़के का कुछ समझ में नहीं आ रहा है किसका मलिक सहब? प्रिया का कि उस उसको इस लड़के के साथ कैसे उसका टाका खतम किया जा ये समझ में नहीं आ रहा है सर जहिन सर सर आप से कुछ लोग मिलने आए है जहिन सर सर मेरा नाम संजी सिंग है सर मैं एक बिल्डर हूँ और मेरा यहां सर सिविल लैंट में कुछ पोजेक चल रहा है उसी सिलसले में आप से कुछ बात करना चाहता हूँ बोलो सर मुझे कुछ दिनों से एक्स्टॉशन के कॉल आ रहे है फोन पे धंकी आ रही है बड़े भाया की नाम से और सर कल तो ऑफिस में उनके कुछ गुणडे आकर मुझे धंकाने लगे कहने लगे अगर मैंने उनको पचास लाग रुपे नहीं दिये तो मेरी बीवी मेरे बच्चों को मार डालेंगे सर सर प्लीज हमारी मिदद कीज़े सर हम बहुत डर रहे हैं सर इंस्पेक्टर खान सर इनका मबला देखो क्या है सर कल तक इनका निप्टा देना सर जी सर ठीक है? ठीक है? क्या कर रहा है बे? दिखने रहा, गेम भेंगे गेम तो तेरा बजने वाला है अबे कहा हून है बे तु? तुझे यहां से ले जाने आया हूँ तु मुझे जानता नहीं है मैं यहां के गौड पादर बड़े भाईयग आदमी हूँ तु मुझे आसानी से ले जाएगा यहां से चुप चाब मेरे साथ चल वरना तुझे कुटे की तरह घसीट कर तेरे इलाके से ले जाओंगा बे ले जाओंगा से ले ऑरिफषड़ेright शित। कर दो से हया एकान रही है कर दिए, कर दो में खर दो ईजन्यों कर दोया है कि बढ़ गोगा जा अई जो सब्सक्राइब तरी कि अबने लुटे जी उसे उपने एपने दो कि विश्णू विश्णू नाम है मेरा और तुम शान चरत्याद बाप को नाम कमल चरत्याद बाप एक ट्रेक ट्राइवर इट्वी मौट रोट एक्सिडेंट में मा निर्मला देवी एक नवकरानी जो लोगों के घरों में जा जाकर कपड़े बरतन साप माजती है और तुम एक आवारा बच्चलन लड़के हो पेशा अमीर घरों की लड़कियों को अपने जाल में फसाकर उनके पैसों पर एश्णू मैं तुस्से सिर्व एक बाद करूँगा या तुजन बची से हमेशा हमेशा कि यह तेरे लिए ही फाइदा है और तेरे लिए ही अच्छा होगा विश्णू लगता है तुमने कभी किसी से सच्चा प्यार नहीं किया अगर किसी से प्यार किया होता तो यह बात कभी नहीं बोलता देख यह कौने तुझे पता है मलिक साथ राज मलिक पूरी दुन्या का डॉन इतना बड़ा इतना बड़ा थाम है तो यह कचले के दिपे से मुझे उठा के लाया और मुझे विश्णू बनाया और इनकी बैटे से तुम्हें इश्क लड़ाया देख मैं चाहूं तो तुझे अभी यहीं मार सकता हूं लेके नाई वो क्या है ना के आज मलिक सापका है पे बर्धरे है न और मैं नहीं चाहता कि किसी भी तरह का खून खराबा हो यहां यह रख जितने गिंती तुझे आती है उतना पैसा पर ले और प्रिया के जिन्दगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर चले जाँ विश्णो सच्चे प्यार की कोई कीमत नहीं होती यह पैसा तेरी कमाने की का होएगा विश्णो तुमने छोड़ दिया उस लड़के को वो दो कोड़ी का लड़का तेरे चेहे पर चेक पठका चला गया मार दूगा उसको मार दूगा वो क्या है ना के आज अपका हैपी बर्ड है न तो मैं नहीं चाहता कि आज के दिन कोई भी खून खराबा कूल टाउन में लिक साथ कूल टाउन चलाओ एसीपी अकरम सिद्धी की अपनी क्राइम ब्रांश टीम के साथ इम्रान सरीया के ठिकाने पर रेड मारता है वहाँ उनको बच्चा दुप्रावाद होता है मगर इम्रान चाहती सिर्वाद मताता है प्रू। प्र्दलर्दलर्दलर्दलर्दल्ट लुडश थाकूर की शह पाकर इमरान सर्या बड़े भईया की चड़ों को पाथने लगा मौका मिलते ही बड़े भईया और उनके गुर्गों का सफाया इमरान और ठाकूर का मकसद लगा किस से पूच के रोका था तूने मुझे जो सही लगा वही मैंने किया किसी मासम की जान में नहीं ले सकता था यहा धंदा तेरे इसाब से नहीं चलेगा वहालाद के चलते इमरान सर्या और बड़े भईया एक दूसरे के पून के प्यासे हो गए मौका मिलते ही एक दूसरे के आदमियों को मार देना इनका तस्तूर बन गया था एक दिन इमरान सर्या अपने प्यासा इव्रान सर्या बड़े भईया के आद्मियों को देखते ही गोली से ऊड़ा देता है सिर्फ इसके हाथ प्यर तोडने है इसे गोली नहीं मानी कुटते को चलो निकलते हैं क्या नाम बता है तुमने अश्का इम्रान सरिया थाकुर साब मौका अच्छा है इम्रान सरिया और बड़े भईया में बच्चों के अपरण को लेकर दोनों में तना तनी हो गई है इम्रान सरिया ने अपना अलग गैंग बना लिया है कुछ आलाकों में जो कुत्तों के गले में बड़े भईया का पट्टा लटकता था आज उसमें से कोई नजर नहीं आ रहा इम्रान सरिया बड़े भईया के लॉंडों को मार देता ठाकु साथ ये बहुत हिम्मत और होसले की बात है इस शेर के डॉन से टकल लेना हिम्मत और होसले वाले ही मुझे पसंद है पर इनका इस्तमाल कैसे किया जाए ये किसी को नहीं पता अब कंदा होगा ठाकुर का और बंदूक इम्रान सरिया की अब आएगा खेल का मज़ा है इस इम्रान सरिया को पेश करो हेए अब ये हाग रहने है ये फट्टाओ इस जाने नहीं चाहिए आरा पकड़ ये प्रक्ड़ नहीं का है इस एअब पर ये ये सर ये सर सर मैं देख लूगा उसको जी सर खीक है मैं देख लूगा जैन सर शिवम जी सर इसको और मारा तो इसका क्या लोगा मर जाएगा सर ये कुछ बता नहीं रहा है अपना टाइम वेस्ट हो रहा है और आश्पी साब ने कहा है कि काली से कोड ले जाना है कोड से जेल और जेल से कोड अपना ही नुकसान है ये सर बताता हूँ बताता हूँ बड़ा भाईया का छोटू हे वो पूरा काम देखता है बड़ा भाईया का देखता है उसका पता पटकापूर गणेश गली में वो आजकल वही से उसका काम देख रहा है बता तुने किंड़ेप किया था और बच्चा काँ चुपागे रखा है सुनो आज रात रफी के घर के आसवास लग जाओ आज साले की आखरी रात समझे बच्चा हर किमत पर चाहिए कोई बचे या नबचे अस्मान जी बाई एस्मान जी बाई एसीपी को फोन लगा बिलकुल बाई बाई एसीपी का फोन एसीपी कौन बोल रहे हैं तू? तेरा नाम बहुत सुरकियों में एक बार तू तू बच्च गया पर अब दुबारा नहीं बचेगा हर बार किस्मत तेरा साथ नहीं देगी तू समझता है मेरे दस बीस आदमी को मार कर तू मुस्तक पहुँच जाएगा ये सोचना भी मत सिर्फ काम की बाते सुन तेरी लिए काम की तीन बाते जानना बहुत ज़रूरी है नमबर एक जिस डॉन की पोस्टिंग के लिए तू तड़प रहा है वो तुझे कभी नहीं मिलेगी जिस नाम इजज़, थाकत, शौरत का तुझे इतना गमंड है मैं उसे चेकना चूर कर दूँगा और तीसरी बात, सुन कुटे जब तेरी किस्मत खराब होगी तेरी मौद करीब होगी तो तू मुझे सामने पाएगा और तुझे इतनी बुरी मौद दूँगा कि मौद भी घबरा जाएगी तुझे देखकर हट मरेगा साला थैंक यू जहिन सर जहिन सर उपर से मंत्री जी का फोन आया था कमिशर साहब के पास इमरान सरिया को छोड़ने के लिए कह रहे हैं जी में चाहता है कि मंत्री को गोली मार दूँ साले के यहां मारू यहां एक साले के सीने मारू सीने में हमें इन लोगों की वज़ा से हमारे दर्वार में तुम्हें आना ही पड़ा कैसे आना हुआ सरिया थाकुर साहब मजे अपने अपमान का बदला लेना है बड़े वहिया से सरिया तो ऐसे दर्वार में आये जहां से कोई भी कभी खाली हाथ नहीं गया अब तुम पर हमारा हाथ है यह बड़े भहिया ने हमारे धंदे की वाट लगा दी है आज से यह तुम्हारा भी दुश्मन है और हमारा भी ठाकुर की शेह पाकर इमरान सरिया बड़े भहिया की चड़ों को काटने लगा मौका मिलते ही बड़े भहिया और उनके गुर्गों का सफाया इमरान और ठाकुर का मकसद बन गया आलाज के चलते इमरान सरिया और बड़े भहिया एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए मौका मिलते ही एक दूसरे के आदमियों को मार देना इनका तस्तूर बन गया खबर मिलते ही इमरान सरिया बड़े भहिया के आदमियों को घात लगा कर मारने लगा बड़े भहिया के खून का प्यासा इमरान सरिया बड़े भहिया के आदमियों को देखते ही गोली से उड़ा देता है झाल झाल शेप बनवा रहा है इमरान सरिया का है हमें नहीं पता इमरान सरिया का है सच बता है इमरान सरिया किदर है हमें नहीं बता भाई सच बता दे तेरी जान बख्ष दूँआ अरे हमें कभी टेम से नहीं दिखे भाई वो उस्मान काट डल साले के गर्दन साले तेरी गर्दन काटता हूँ मैं सोच नहीं बताया तुने एक दिन इम्रान सरिया अपने कुंडों के साथ बड़े भाईया के ठिकाने पर हमला बोल देता है बड़े भाईया के आदमी भी कट्टे का जवाब कट्टे से देते हैं और गैंग वार शुरू हो जाता है बड़े गए भी कट्टे के साथ सुनके साथ गजर वार बढ़े परस देता है अवार पराईया वार अवार नहीं का बढ़े पर यारा था है पर दो अवार पर दो ह Instrumental हकोल साभ ये नहाप का शिकर हमvent Like तेरे को तो अब ठाकुर साब देखेंगे अब तो सिंदगी की भीक ना कभी ठाकुर रगभीर सिंग ने ली और ना कभी दी हृँ सिंगा… सर पता चला है कि बड़े भाईया का नेटवर्क दिल्ली और NCR में भी फैला हुआ है छोटे के पास से जो तुमने इंफॉर्मेशन निकाली थी उससे बड़े भाईया का पूरा नेटवर्क खत्म हो सकता है लेकिन सर बड़े भाईया के नेटवर्क तो UP में है अच्छा ठीक है मैं भी बात करता हूँ जहिन सर बड़े भाईया और ठाकूर वीर प्रताप सिंग गैंगवाज जोरो से चल रहा है ठाकूर वीर प्रताप सिंग के आदमी बड़े भाईया के आदमी को मार रहे है ये तो बहुत अच्छी बात है आप असमें लड़ मर रहे है, हमारे लिए फाइदे की बात है, जो बाकी बचेंगे, उन्हें हम लोग ठोक देंगे मरवा दे उसको विश्णू, मरवा दे उसको सही कहते हैं आप जान का कुछ नकुछ तो करना पड़ेगा हलो सत्या, जी बास, मैं तुझे अभी वाटसप पिक पेज रहा हूँ, हाँ जी बास, बेजिए, उस दे लखेगा भी खात्मा होना चाहिए, अच्छा बास, जान से मानना है तुझे जान से, हो जाएगा बास, आज ही होगा जाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान कि कितना पिट गया इंसान कि तुझे कितनी बार समझाया कि पिल्या के चक्कर में मत पाण लेकिन तेरे समझ में नहीं आया तेरे समझ में नहीं आया मलक ता हसले हसले तू रावन भी बहुत हसा था लंका लंका देहन होने से पहले मैं तो डर गया मैं तो डर गया मलक सहाप मैं तो डर गया परी बहुत की आखरी हसी होगी तो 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 जालो तू मुझे मारेगा तू मारेगा मुझे तू तू प्यक्दो साले को मार कर पटरी पर फिक दो साले को आप प्यवके को मैं भु़ यज बहुआएathy प्रुब्स प्रुब्स तेरा नाम क्या है वासू क्राइम रांच तेरी प्रॉब्लम क्या है तुम्हारे जैसे गुंडे इस देश को दीमक कीता रखा रहे हैं सुन गौर से तेरे लिए हम कितने पैसे का इंतिजाम करें जो तु मेरे पिछे हाथ दोके पड़ा है उससे तु दिमाग हटा दे अगर तुने ये सौदा नहीं किया तो इसका अंजाम जानता है तू कितनी दर्दनाक मौत देता है बड़े भाईया पैसला तेरे हाथ में है रिश्वात हारगेस नहीं सर ऐसी हमें अगर खामोश रहेंगे सर पानी सर के उपर चड़ जाएगा आज रिश्वान कल हम होंगे बाद मैं अतुल सर अगर इसका हम छोड़ देंगे सर गलत हो जाएगा देखो जोश में बताओ और अपनी अकल से काम लो जी सर हम बड़े भीया को अपने सिस्टम से मारेंगे पहले उसके चोटे बोटे गुर्गों को मारेंगे हैं हाँ जी सर उसके बाद उसके साथ और लोग जो जुड़े उनको मारेंगे जी सर वक्त आ चुका है उसके मरने का जी सर वो मरेगा जरूर जी सर सर लखनों के लिए निगलते हैं कि आज हाँ विश्णों वो शिवराजपूर वाले जमीन का क्या हुआ मलिक साथ उसके रेट अभी बहुत गिर चुके हैं तो इस पे लोन भी तुलिया जा सकता है हाँ लोन के लिए हमारे पाथ एक मेनेजर है अगर वो सीधी तरीके से मान गया तो अच्छी बात है और अगर नहीं माना तो मुझे आता है है इंकम टेक्स रिटर्न लाओ यह लाओ नौटंकी करते हैं साले मलिक साथ वो सब कुछ मेरे उपर चुलिए मैं करके दूंगा और जो हम जो का सपना है ना उस अपने को मैं हकिकत बंते देखना चाहता हूं मलिक साथ वेरे गुड़ वेरे गुड़ विष्णु वेरे कारियर कि अधार है अधार है वेलकॉम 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 हाँ मैनेजर सहाप यहां आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई आपको मुझे यहां क्यों बलाया है वो क्या है ना के मैनेजर सहाप मुझे ना एक होडल बनाना है और उसके लिए हमें बहुत सारी जमीन चाहिए और मुझे आपके बैंक से छोटा सा लोन लेना था बस मेरी बैंक से लोड हाँ मेनेजर सहाब और तुम्हारी जैसे इंसान को एक गुंडे को मेरे बैंक से तुम्हारी जैसे लोगों को लोड नहीं मिल सकता मेनेजर सहाब ऐसे कसे बोल सकते हैं उसके बदले में आपको आपकी मुँमांगी कीमत भी देने को त्यार हूँ मैं अपने बैंक से धोका करूँ तेरे गुंडे, तेरे जैसे गुंडे के लिए मैं अपने बैंक से किसी भी कीमत पर किसी भी पेपर पर तेरे जैसे इंसान को लौन नहीं दे सकता मेनेजर सहाब आपके घर में दो बच्चे हैं तो? और एक दूनी है वो भी जवान तो आपको क्या लगता है? कहीं वो इस्कूल गए और शाम को वो वापस ना आए तो मुझे डरा रहा है अरे मुझे मारेगा मादल मुझे मगर मैं तेरे जैसे इंसान को अपने बैंक से किसी भी कीमत पर लो नहीं दे सकता रहे पेपर दे पेपर दे मैनेजर साब सिर्फ एक साइन चाहिए आपके और जितने कीमत चाहिए उतनी मैं देने को दियार हूँ हम मैंने कहा ना कि तेरे जैसे इंसान को अपने बैंक से लो नहीं दे सकता अरे बहुत बोलता है आरजी आ आ आ आ मैनेजर साब को चुच है कि सोचा आपने या अभी भी ना है आपको कि मुझे चोड़ दो कि मुझे चोड़ दो कि अरे मैंनेजर साहब मैं छूड़ने के लिए तो आया हूं आपको देवा पेपर तो देवा पेपर दो मैंनेजर साहब मैंनेजर साहब एक छोटा साइन नहीं कर सकते आप नहीं मैं अपनी नौकरी से करतारी नहीं कर सकता मैं अपने देश शेकर दारी नहीं कर सकता चला यार अपने आपने ंपने मैं अपनाव मैंर सकता अफरो गिए पैपने बिएग औरू अगंपनौ को आपने आफरr से को खड़ूरा को अपने पैना कुटरबड़ूर् आपने मैंर मैं उ़ कि एएएगरण आपने पना हाषरी ख doctब अहाँ हो मेरी बात मान ले था तक हमँ आँ हलो कुमा क्षिर है sare 동 है शुपने का भी को यहाँ जाते व हुआ है यह तु यह तो नजार रख नजार रख भेет बहु yar हाँ गंगा हाँ फरिद भाई बोल अरे वो कुमार का फोन आया था एसीप को देखा उसमें कहीं अच्छा तु कार के पास पहुच मैं वहीं आ रहा हूँ ठीक है जी भाई ठीक भाई ठीक भाई ठीक भाई अंदर चल चल अब मार तो इसको बहुत पीछा कर रहा था हम लोग का हाँ चल आज तुझे अपने बहुत से मिलवा ही देता हूँ परिद भाई टाइम में खराब करो मार साले को कर दो में दाएmm जाहिन सर, जाहिन सर, कल खौजा साप का उर्स है सर, हम ये सब चाहते हैं कि आप भी साथ चलिए सर, आप चलेंगे तो बहुत खुशी होगी कवाली के अंद्जम है क्या जी सर, है तो हम ज़रूँ चलेंगे, बिल्कुल सर, जी सर, जी सर, बिल्कुल सर ओके, हम जी सर, चलेंगे औकी, ह। ँच्ट चलेंगे, झालेंगे तो ये सर, जुशी होगी किए, जी 6 दो हम इा जात खुशी होगी सर, बिल्कुल सर, जी सर, जी जी घुशी हो जी वरिशाख noया काचा, कैसे सर, इन Л. झाल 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 इम्रान सरिया जो है गंगा बैराज की पूल की तरफ से आ रहा है और हम उसके पीछे लगे हुए फिल्डिंग सजा दो झाल हुआ! य्विरिफ सुен और यूख खाय एव बहुत आफ रख दंच रख अपूर अज़न दो तो है अच्सार कीन को किया है इम्रान सरिया का अदमी है इम्रान सरिया के गुटों में जो है मुटवेड हो ही है मुटवेड में ये मारा गया है जाएंसर जी जी सर जी सर हाँ ये हत्या हुई है गंगा बेराज पे जी इमरान सरीय का गुर्गा बताये जा रही है कानपूर में हत्याओं का दोर नहीं रुक रहा है आज फिर दिन दहारे कानपूर शहर में गंगा बेराज इलाके में एक निर्मम हत्या कर दे गई अभी पिछले दिनों की ये बात है जब नवीन मार्केट में एक बच्चे का दिन दहाड़े आफरन कर लिया गया जहां दो गुट आपस में लड़ गये देखना ये है कि कानपूर की पुलिस क्या कर रही है पुलिस अभी तक किसी भी मामले पर नहीं पहुच पाई है जहीं सर इम्रान सरिया गंगा पराज के पास देखा गया तुम्हें काम करो इम्रान सरिया के फॉर्म फाइल लेकर आओ जी साले को आजित होग लेकर आओ स्वारत सारे इलाके की नाका बंदी करो एक बी गाड़ी बिना चेकिंग के नहीं जानी चाहिए सर यह है कि यह है कि कि इम्रान सरिया मारा गया कहा है कब इस अब इस पहले किसमे किया होग क्या हुआ शुबित सर इम्रान सरिया मारा गया है अरे कहा है सर गंगे पराज में किसने मारा सर बड़े भाईयों के आदमें होने और किसने साला शाहर की एक गंदगी तो कम होई चलो अच्छा हुआ मारा गया है इस साले की फाइल हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गई शहर की गंदगी खत्म होई अरे भी शुरू है याप पुल्तान तो यहाँ चैन की नीज़ हो रहा है और मेरी नीज़ हराम करकर सुल्तान वेर इस माई रैनाइस मिश्णो भाई वो हीरे वो हीरे तो पुलिस ने लिये थे इंपॉसिबल पुलिस के पास हीरे और खाबर अकबार में भी नहीं आई भाई भाई मैं सच बोल ना हूँ भाई ख़बर आई के नहीं आई मुझे नहीं पता लेकिन वो हीरे पुलिस से ले लिये थे भाई सुल्तान सुनिया को जानते हो सुनिया? मैं किसे सुनिया को नहीं जानता हूँ भाई सुल्तान मेरा पैसा लेकर के तू यहां एश कर रहे इधनी प्रॉपर्टी बना ली तूने हां? सुल्तान इतने दिन से कहा थे तू सुल्तान तुम मेरा तीन-चाथ दिनों से फोन क्यों नहीं उठा रहे हूँ? अरे मैं तुम्हें फोन करता लेकिन तुम्हें मालूम है मैं बहुत बड़ी परिशानी फ़स गया था ऐसे कौन से टेंशन है? पता है किसी का फोन नहीं उठा रहा था तुम एक बार मुझे बात तो करते है किता परिशान थी अरे मैं किसी का फोन नहीं उठा रहा था और मैं तुमको फोन मिलाता अब तुम मुझे प्यार नहीं करते हो अरे मैं तुमसे प्यार करता हूँ तुम्हें यकीन नहीं है मेरे उपर? मैं तुम्हें कल भी प्यार करता था आज भी प्यार करता हूं तुम्हें बहुत दोस्ताना लगता यह सुल्तान पुलिस से मेरे हीरे पकड़ा के तुम्हें क्या लगा? कि विश्णू खुश होगा? शाबाशी देगा देवा जी भाई कितनी गोली हैं इसमें भाई एक गोली और मते दो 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 अब इसमें एक मौन और पाच जिंदचे पड़े जूना हम लोगे खेल के ले यह कैसा खेल जिसमें एक मौत और पांच जिंदगी हूँ सुनिया तुम्हारा क्या होगा सुनिया सुल्तानी क्या हो रहा है अरे भाई भाई इसे मत मारो यह भी बज़ गई यह भी बज़ गई यह भी बज़ गई दोनों के दोनों बज़ गई हुआ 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 हु विश्नु का पैसा, कोई नी खा सकता कैसा है तू, बढ़े हाँ, मलिक साभ अरे विश्नु तूने ये सुल्टान को क्यों मार दिया मलिक साभ अपना सुल्टान गत्तार हो गया था गत्तार ? वो तो अपना आदमी था यही दुरोना है कि वो अपना आदमी था उसने सारे हीरे पुलिस को दे दिये पुलिस को दे दिये? हाँ मुली साम तो हीरे कहा है? हाँ, हीरे मेरे पास है लेकिन मलिक साब अपने छे हीरे अभी मिसिंग है छे हीरे? हाँ मलिक साब क्यों? वो सिल्तान ने अपनी चम्याव रुपने जा दिया नए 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 मलिक साब इसमें कोई बात में उन छे हीरों की बदले आपको इतना बड़ा उंपायर मिल गया छे हीरों के बदले ये इतना बड़ा उंपायर वाँ विश्वू वाँ ग्रेट है यू आर माइ स्टार केरियार आई प्रावड अफ यू आई प्रावड अफ यू आँ देरे देरे अरे मैं हूँ चमन गंज बिर्यानी अरे किसी के मुह में हाँ पानी अरे मैं हूँ चमन गंज बिर्यानी कहीं सुबह कहीं पे शाम हूई अरे मैं होडों में बद ना भूई अरे करती हूँ बबन मानी अरे मैं हूँ चमन गंज बिर्यानी अरे किसी के मुह में हाँ पानी अरे मैं हूँ चमन गंज बिर्यानी अरे किसी के मुह में हाँ पानी अरे ठकू का लड़ू मेरा जोवन पापा की लड़ती मेरा पजन टंडे कमा कबाभ हूँ में अस्ती से भराश पाभ हूँ में मुझे पान बना रती भाता है मेरे कान पर से नाता है पेरे अंदर कीडे सुल्दानी मैं चीज बड़ी हूँ बसतानी तो चीज बड़ी है बसतानी तो चीज बड़ी है बसतानी अर ना हूँ चमर गज बिर्यानी और किसी के मुह में पानी अर ना हूँ चमर गज बिर्यानी और किसी के मुह में पानी अर जो पारूदों में पले पड़े ला उन लोगों देखोन भिड़े ये रोड पे जब भी चल दे है तब अपना रोड बतल दे है जब आलम मार्केट जाते हैं खुद को बिंदा से बनाते है मेरे रिश्दा इंसे जुस्मानी मैं चीज बड़ी हूँ मस्तानी अर मैं हूँ चमन गंज बिर्यानी और किछी के मुह में है पानी कही तुबह कही पे शाब हुई अर मैं रोडो में बगना भुई अर करती हूँ मां मन मानी अर मां हूँ चमन गंज बिर्यानी और किछी के मुह में है पानी अर मैं चमन गंज बिर्यानी और किछी के मुह में है पानी कान पुर के शोले भड़ के गली गली में शोर तेरे खुष्ण का तोला भड़ का खबर हचादो ओर कान पुर के शोले भड़ के गली गली में शोर तेरे खुष्ण का शोला भड़ का खबर हचादो ओर अरे कबर है चारो ओर अरे कबर है चारो ओर अरे कबर है चारो यही विश्नु ओर? जहिन सर सर उस्मान आजकल परेट पे आते जाते देखा गया है उसे वहीं से दबोचा जाए अरे कराइम ब्रांच का सीनियर ओफिसर है ओफिसर? सीनियर ओफिसर अपने क्राइम ब्रांच का ए रफीक कल कैसा गोश दिया था रहे तुने अबे हराम की लेगा तो ऐसी तो मिलेगा अच्छा एक किलो ताजा गोश निकाल ये ले ये रफ अच्छा लेगा अच्छा रूज। ये लेगा राह다 वे अच्छा येख्याओ तुने मेरे आदमियों को महरा आज तुझे महरा बना के एसीपी का खेल खतम करेंगे तेरा ये सपना रखा का रखा रह जाएगा समझा तू एसीपी का तू बाल भी वाका नहीं कर पाएगा कमीने सुखर की मौत मारेगा तू सुखर की मौत मौत का खेल खेलने वाले इस बड़े भाईया को मारने की हिम्मत उस चोहे में है साले एक मिनट में उड़ा सकता हूँ मैं एक मिनट में सुखर की मौत मारेगा तू समझा वो यहाँ आएगा तुझे कुट्टे की मौद मालेगा देख तेरी मौद का काल आ चुका है देख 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 अगर इसका मिने की जिन्दगी तुझे प्यारी है तो गम फेट देख आज से तेरी कहने खत्म इसी जगा तेरी कवर खोदूगा और तुझे दफनाऊंगा गमजोरों पर अत्य अचार करने वाले जूर करने वाले बेकसूरों की जान लेने वाले मैं तुझे बरबाद कर दूँगा तेरी काली कमाई को नाश कर दूँगा अगर तुमें गण्दी तुझी तो मैं इसको मार दूँगा मार दूँगा मैं इसको आप तक तेरा पाला किसी ऐसे वैसे ऑफिसर से पढ़ाओगा और तेरा मुझ जैसे जावाज से कभी नहीं पढ़ाओगा सर इसकी बातों मैं मताना आप सर आप आपको अपना फर्ज निभाना है सर आपको याद है सर वर्दी पहनने से पहले आपने जो कसम खाई थी सर आपको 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 चंता से किया हुआ वादा निभाना है सर इस शेहर से वादा किया हुआ निभाना है सर कमीन, अब तु जाकर अपने पापों का पुराशित करना! काणूंसे खेलता है! सर, मेरे फिक्र मत करदे शर! शूट कर दीजे इसको! शूट कर दीजे इसको! बहुत हो गया, बहुत हो गया तरा नाठाकी! मार्फ कर तो, इसी पेशा, आप कर तो! बमः आतकर्दथर मः उेолов expedition या वया एजरी का लो नाम खाह राहिया खाहिया, काहिया जाएएवात टॉडल ब करकिन हाय बहुत जल्दी में हो बरफुदार आँ आँ चोड़ो मुझे पर दो जो जो चोड़ो चोड़ो मुझे चोड़ो चोड़ो या! जो लोगो जो तो जो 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 eg जो जो आथ बालादो अ। बालादो वैस्टिटल के सामने खड़े और फूफू कर रहे? आ बीबी बीमार के वार इंदर है क्या हो आप ख़ी बालादो वही औरतों वाली भीमारी औरतों वाली भीमारी खर्चा एकना और सिगरेट कितना की है 10 रुपे गी 10 रुपे गी और जेर में कितनी पड़ी एक और है मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं क्या बख रहा है यह देख मौत लिखी इस पे मौत और यह सानिटी पैट पे जिंदगी हसमात दो सिगरेट के पैसे से भावी को ऐसी खतरनाक बीमारी जो महावरी के वक्गंदा कपड़ा इस्तमाल करने से हो सकती है उससे बचा सकता है और सिगरेट ना पीने से अपने आप को भी खतरनाक बीमारी से बचा सकता है यानि कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीच सकता है तू एक अपनी और एक अपनी बीवी की सोच अभास हीरोगिरी यह पीने में नहीं है यह देने में अपनी बात करा दो सर गाबर का फोन है बोल गाबर आज कैसे याद किया बोस बोस मैं मैंने इसलिए फोन किया था कि एसी पी ने बड़े भीये को बड़ी बुरी मौत मार दिया है क्या एक काम कर तुम वहाँ से किसी तरह से निकल बाकी मैं समालता हूँ इसी पी वो बड़ें! बनार वो वो बड़ें! कैसा दुन्दा चलना तेरा? ठीक चलना थाप! एक काम करेगा मेरा? जी साब! कुछ पता चलना? सामने मेल्डिंग है थाप? दीके अंदर है थाप! वहां मिलेगा! अभी घर में ही जी साब! पता चलना चलना थाप! पता चलना थाप! अज़ पता चलना थाप! मेरा एंकाउंटर मत करो SAP मेरा एंकाउंटर मत करो साब मेरा एंकाउंटर न करना साब ACP साब तेरा एंकाउंटर तो नहीं करना है तुझे जंदा रखना है तु मेरे काम का अदमी है तु बताएगा मश्यून का बता तु तु बताएगा बताएगा साब बताएगा ना बताएगा यह ए एठ già है है लो ए असीस्थेंट कमिशनर इस्वाइव पॉलिस कौन बाला है तू अगर दम है तो सामने आकर बात कर अकरम सिद्धी की साफ वाल दियत कयूम सिद्धी की साफ लकनों से कानपुर का सफर कैसा लग रहा है सिद्धी की साफ सिद्धी की साहब कुछ एट हटा देने से इमारते नहीं किरा करती और आपको क्या लगा कि आपने मेरा पूरा समराज हिला दिया वैसे आपको ये सरकारे तावर बड़ा ही मजबूत है सिद्धी की साहब मर्द का बच्चा है तो मद्दान की दिखा कुट्टे की तरह भोग रहा है मौता ये तरी सिद्धी की उगलल का रहा है तुझे क्या लगा ढून नहीं पाएंगे हम विलन कितना भी हरामी क्यों न हो उसे ढून कर मारने का मज़ा और ही होता है बला इसी में है तू जल्दी से सरेंडर कर दे नहीं तो नंगा करके तुझे मारेंगे बीच चौर है पर लटका के मारेंगे विष्णू विष्णू नाम है मेरा तुने शेर के मुँपे हाट डाला है फोन पर धमकी देने वाले अपने आपको शेर समस्ता है शेर वो होता है जो दुश्मर के ठिकाने पर शिकार करता है तेरे जैसे चुए शेर नहीं हो सकते तेरी धमकियों से हम डरने वाले नहीं है क्योंकि ACP जब घर से निकलता है सर पर कपन बांग कर निकलता है समझा? समझा? मात को आने से पहले मात को भी मुझसे पूछना पढ़ता है कि मुँ आऊं? या नाऊं? या वा नाऊं तेरे मिर凜श कर भी या बाल कि लेच्छार साले को पुलिस इस्टेशन इस्पेक्टर ये सिद्धी पुलिस टेशन लेकर जाएगा अब चुटकियों में शूट जाऊंगा चुटकियों में तुम लोगों की उकाद ही क्या है कि फिक्षार रुपए में क्या करेंगा मारेगा अरे भूल गया आपने ते कितना तो ते कितना तो ते कितना तो प्रिश्णू तूने मुझे इतनी उचाई पर क्यों बुलाया है मलिक साथ वो जो टावर देख रहे हैं आप वो वाला वो ना वाला अहां देख रहा हूँ मलिक साथ मेरा सपना है कि वो टावर मैं खरीदू खुद खरीदोगे वो टावर वो तो बहुत महेंगा है हाँ मलिक साथ पूरे दो सो करोड उपए का दो सो करोड और मेरे पास कुछ ऐसा किया है मलिक साब कि वो टावर मेरा हो जाए वो कैसे बस मलिक साब आप दिखते रहिए मैं कैसा गेम करता हूँ वो टावर सिर्फ विश्णू का होगा जैन साब अतुल ठागूर की हत्या में किस कहा थे सर बड़े भाईया के अलावा इनका और कोई जश्मन नहीं था जाहिर सी बात है इन्हें जान से बड़े भाईया नहीं मारा होगा सर ये तो सबी कभी मालूम है इमरान सरिया जब से ठागूर साब से मिल गया है तब से दोनों की आपस ही रंजिश बढ़ गई है उसका नतीजा ये निकला है दिल दिए आगलां करागे नाल नाल बेख चा नो चा ये ले लों क्या? ले लो शान पापा का फोन है ओके हलो हाँ पापा हाँ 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 बोली हाँ पापा मार्केट में हूँ थोड़ी देर में आती हूँ हाँ ठीक है प्रिया हाँ हाँ कि अई बन्याओ करें दो से… र्रॉष्ण कि युष ले लेड़ ले ले बन्याओ झाल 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 झा फजहर हो आई पिया फिया पिया पिया फिर निया झाल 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 शान, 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 प्रिया को हस्पटर लेगे जाओ जल दे, इसके हलत नाजो का है, मैं लोगों को समालता हूँ, मैं लोगों समाल हूँ, प्रिया, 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 विष्णू, यह बोल नहीं रही है विष्णू, आखे खोलो प्रिया, आखे खोलो प्रिया, पिया, यह यह सब, कैसे हुआ पिया, कैसे हुआ, किसने किया यह सब, कैसे हुआ यह सब, मुझे उसका नाम बता, बैटी, नाम बता, मैं उसको पाताल से भी खीच कर मार दूँगा बैटी, मैं मार दूँगा उसको, मैं पाताल से भी खीच कर मार दूँगा उसको, बता यह सब, किसने किया यह सब, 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 पापा, पेटी नहीं, पेटी मेरे प्यार को जीने दो पापा, मुझे मेरे प्यार के साथ जीने दो पापा, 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 तो अपने जिए अपने मुझाबिक जीओ, उनको मैंने आजाद किया बेटी, आजाद किया जाएन सर, सर बहुत ही चौकानी वाली बात सामने आई है, बड़ा भाईया विश्नु का ही आदमी है, और विश्नु के लिए ही काम करता है, सर विश्नु ने तो ठाकूर कोफी मरवाया है, सर विश्नु के बच्चिवे गुंडे हैं, वो भी, आप खेल समझवाया है, के माज कांदाल कर दो घ्मादा के है Semग करता है के बच्चिच कर दो एक काई जाले एक अबे तरी लगा फोन अपने बाप को करेकी काम हो गया काम तब तेरा होना है ये सिद्धी के तू जानता नहीं है कि तूने किसाब के मुँबे बहे रखाए अगर दराते भी मेरे आद्मे को करो जाई ना मार दूंगा मैं तुझे जोड़ूंगा नहीं मैं तुझे जोड़ूंगा नहीं मैं तुझे सिद्धीकल इतों गया क्यार सत्या जी बाई ऐसे सिच्वेशन पर मैं को लिगी चला सब्साले को मैं ही टपकाता हूं तो बड़ा कमजोर निकला तेर की गोली में ठंडा जयलो एसीपी का एक सिपाई कि मैं अथिपिग्टी मैं यद्धी का एक सेमिलो लुड़ूंगा इसीपी सहाभी आज आपका एक और सिपाही शहीद हो गया वो भी नहाते हुए और आप मेरा कुछ भी नहीं बिगार सकते एसी पी सहाब इस खेल में तो बहुत मसा हा रहा है हम लोगों को बस आप से एक मुलाकात हो जाएं तो हम धन्य हो जाएंगे एसी पी सहाब तो एक बात अच्छी तरह से चान ले शहादत हमेशा जाबात जो अपने जान की परवा किये बगयर अपने देश पर कुर्वान हो जाते है उत्ते शेर की खाल ओने से बेड़िया शेर नहीं बन जाता है तेरे पापों की सजा देने के लिए यहां मैं स्पेशल आया हूँ क्यासर कर dot क्या है ? гол जिक्रम को کے इंदे व्यूंदे कृण बीचिति के फिरफ गाहँ हो क्यासे एंदे हरा? क्यासे भूज है और यूज और यूज है यूज है किराय का है वस तुम यह बहुत अच्छी तरह से जानते हो यह बात है युमेशान हम लगों के लिए बहुत बड़ा चैलेंग्ज है यह केस बहुत इसन से चरह है लेकिन मुझे पूपार भर रिसा है जी सर, थैंकियू सर मैं अपनी जयन की परवा किये बजय है इस बिसन फूप कंप्रीट करूगा है मैं अपसे वादय करता हूँ जहिन सर, सर इन दरिंदों से आप दूर ही चले जाएं सर सर मेरी माने तो इस कानपूर शहर से ही आप दूर चले जाएं यह जालिम है सर, सर हम लोग आपको कुछ होते वे देख नहीं सकते सर सर जब से बड़े भाईया के गैंके लोगों का हम लोगों ने इंकाउंटर किया है वो बोखला सा गया है सर, बोखला सा गया है सर यह राक्षस है राक्षस, यह इनसान नहीं है सर, राक्षस है तो सही कह रहा है इन राक्शसों गुमानने के लिए हमें भी राक्शस बनना होगा हमें भी राक्शस बनना होगा जुल्म का नाम उनशान मिटाना होगा हिम्मत दही हर दही आए वेलकम सिद्धिकी मैं आपसे कुछ हर्ज करना चाहता हूँ जुर्म करना बहुत बढ़ा गुना है और जुर्म देखते हुए सहना उससे भी बढ़ा गुना है तुम्हें मायूस होने की ज़रुरत नहीं है ना कुछ सोचने की ज़रुरत है ये कर्म का वक्त है, पुछ करने का वक्त है, इन गुंडों को घर में घुस घुस कर मारो, और इस शहर को जरायम से पाक कर दीजिए, और शहर को गुंडा गर्दी से बेलकुल साफ कर दीजिए, जैन सर। लगता है अब शहर को इन गुंडों से राहत मिल ही जाएगे। कर दो कर दो कर दो अजर हो कि कर दो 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 है यक rico ये विप्त विश्णू को छोड़ेंगे नहीं विनोद अपना भाई था तिवारी यह सर विनोद की मा को खावर कर दो इत्तिला कर दो जी तर अलो अकरम सिद्र की सहाँ कैसा लगा मेरा ये खेल आपको वैसे आपकी ये सिपाई है सिपाई शत्रंच के प्यादों की तरह पिटते ही जा रहे हैं पिटते ही जा रहे हैं आज तक तुझ इतने भी खेल खेलता रहा है तेरे ऐसे बुजदिल ही खेल सकते हैं जो बिल के अंदर रहते हैं और अपने को बातूर समझते हैं मैं उन्हें नपनसक सबस्ता हूं कमीने अवर्तों की तरह चुली पहन के घर में पेटा हुआ है अपने आपको मर्द समझता है हिम्मत है तू निगल के आज सामने यार पो कहीं का फिर तुझे दिखाते हैं मर्द किसे कहते हैं हम पुलिस वाले जिसको तू कमजोर समझता है वही पुलिस तुझे गोली वाले तुझे गोली बारता है कि मैं आउँ या नाउँ हाँ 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 मैं टेला कर देता हूं देवा मालु मैंने तुमको जी अरे प्रिया का फोन हाँ प्रिया क्या मैं मैं भी आ रहो प्या जा प्रिया प्रिया अपने आपको सवाल हो प्रिया सत्या पता लगाओ मेरे बाप जिसले इंसान को किसने मारा पता लगाओ पुले शायर में आग लगा दू लेकिन बचना दे चाहिए वाद भी पता लगाओ उसका जाओ आग प्रिया आज तुम्हें बहार ले चलते प्रिया भलिक साहब को गयाज पूरे पाच दिन हो गए उनके बगार हम लोग प्रिया बहुत हदूरे हैं मैं तुमसे एक वादा करता हूँ मलिक साहब के कादिलों को मैं डून के मारूगा मैं डून के मारूगा भाई इसी ने मार था अमारे साहब को टेक रहने जिनापुर क्या भी गारा था मेरे पाफ ने हाँ क्या भी गारा था मेरे पाफ ने हाँ बदा बश्पन से आज तक मुझे अपने साहब पाला उसको तुने मार दिया प्रिया क्या हुआ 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 विष्णू मारा जाएगा हुआ हुआ है करकते हैं अब तो यहां अब तो इसको अपने थिकाने बंद करने ही होंगे अब अभी से तर रही हुआ है के दिए नहीं है रॉप यह हुआ हुआ है क्या हुआ है कि दो रॉपिन के आख फोटिक ए कि अब कहा हुआ है जिशुनु की फाइल नियुक्त लगगी है बहुत कहता था था अब उसकी मुथ आईगी कि चलिया जाल में फज गई के चलिया जाल में फज गई अरे देवा जरा एसीपी को कॉल ते लगाओ काफी टाइम हो गया है उनसे बात नहीं करें यू जैन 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 अगए शाइम होगी यू अजया अच्छा हुआ य है किस तो बंद रख में है जो अच्छा होँआ है यह किस को बंद हुआ है का एक है कि आए हलो हलो एसी पी सहाब आपको कितनी बार मैंने यह कहां कि मात को आने से पहले मात को भी मुझसे पूछना पड़ता है कि मैं आऊं या ना आऊं और आपने चंद सबूत के अखटे कर लिए आपने सोचा कि आप विश्णू को जेल की सलाकों के पीछे डाल देंगे एसी पी सहाब वैसे आपकी जानकारी के लिए एक बात तो आपको बताना चाहता हूं है कि आपका एक साथी एक कबूतर हमारे पिंजले में कैद हो चुका हाँ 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 विश्णू सौन पिंजला तो तेरा मैं अब बनाऊंगा इन सलाकों के पीछे मरने के लिए तैयार हो जा मैं आ रहा हूँ तेरा काल बनकर आईए आपका इंतिजार है तुझे क्या लगा विश्णू मुझे मार कर तु जेल की सलाकों के पीछे जाने से बच जाएगा भूल तेरी भूल मुझे पकड़कर तु ने अपनी मौत का काउंडाउन शुरू कर दिया है काउंडाउन शुरू कर दिया है मेरी मौत का काउंडाउन शुरू कर दिया है ये जूदा मेरी मौत का काउंडाउन शुरू कर रहा है साला, मुझे काउंडाउन सिखा रहा था कर दो तूने मारी एंट्रिया और दिल में बजी घंटियां तान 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 ए सीपी साब आपने तो आने में देर कर दी देखिए आपका जावा सिपाई तो कुर्बान हो गया कुछ से इस भारत मा के लाल की कुर्बानी जाय नहीं जाएगी और तुझे क्या लगा तुने मार दिया वो मरा नहीं वो शहीद हुआ शहीद कभी मरते नहीं जब जब तेरे जैसे राक्षच पैदा होंगे ऐसे देशभक्त जन्म लेते रहेंगे अरे, अरे, मारे जाएगी झाल झाल खिक कैसे खाल कि उेएदददाcific कि reaches तुम कि उेएद्ट जेएद से तुम झाल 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 शाबाश बहुत कर्मी है तेरे खुन में सिपी तुझको तो जापाजी का अवार्ड मिलना चाहिए हाँ तुझे शैद अभी मालूम है यम्राज विल उससे पूछ के आते हैं और तु मुझे मारने है विश्नु को मारने है हाँ मरेगा तु विश्नु मेरे हाथ मरेगा लुट का मज़ा हर मखलूम को चखना हुता है कि मारूगा तुझे मैं मरेगा तू विष्णू मरेगा कुट्टे की बहुत मरेगा तुम भूल गए कि मौत को आने से पहले मौत कभी मुझे पोचना सबता है कि मैं आऊं यह ना आऊं आऊं यह इद्धिक शिकार करता है ना तो अके लें इशिकार करता है इसी की तखलंदासी पसंद नहीं करता प्रुड़ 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 प्रुड़